जी CAF 8 आज के लेक्चर का आगाज करते हैं। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर 16 रिलेटेड पार्टीज। इससे पहले हमने एनालिटिकल प्रोसीजर कंप्लीट किया, एनालिटिकल प्रोसीजर के बाद सैम्पलिंग और एक्सटर्नल कंफर्मेशन भी, और फिर अब हम स्टडी करने जा रहे हैं रिलेटेड पार्टीज। ठीक है, ये शुरू के जो चैप्टर्स हैं चैप्टर 1 2 3 4 वो भी हमने कवर किया है। ये ना समझिए कि उनको मैंने गिना नहीं है तो वो हमने कवर, कवर किए हुए हैं, लेकिन वो चैप्टर्स हैं जो आपको ऑडिट की बेसिक सिखाते हैं, वो आपको इस काबिल बनाते हैं कि आप उसके बाद ऑडिट का कोई सा भी चैप्टर अंडरस्टैंड कर सकते हैं, कोई सा भी कंसेप्ट अंडरस्टैंड कर सकते हैं। उनमें से भी क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन उनमें से क्वेश्चंस नॉर्मली उनकी वेटेज कम होती है, और जो एंड वाले चैप्टर्स हैं इनमें वेटेज ज़्यादा होती है, क्वेश्चंस ज़्यादा टेस्ट होते हैं। इसलिए हमने बेसिक कंसेप्ट को स्टडी करने के बाद जंप लगाई और हम हाई वेटेज कंसेप्ट्स की तरफ आ गए। स्टार्ट से ही हाई वेटेज कंसेप्ट्स की तरफ इसलिए नहीं आए कि बेसिक कंसेप्ट्स अगर ना ना हमने पढ़े होते तो हम ये वाले टॉपिक्स नहीं समझ सकते थे, हमें एविडेंस का ना पता होता, हमें प्रोसीजर्स का ना पता होता, तो कंफर्मेशन में क्या सीखते, एनालिटिकल प्रोसीजर में क्या सीखते। ठीक है, इसीलिए पहले बेसिक्स और फिर इसके बाद हमने स्टडी किए हैं, अ, ये चैप्टर्स जो कि हमारे हाई वेटेज वाले हैं। इनमें एक्सटर्नल कंफर्मेशन था, एनालिटिकल प्रोसीजर था, सैम्पलिंग था। आज हम स्टडी करने जा रहे हैं related parties. Related parties easy topic है, डिफिकल्ट नहीं है। इसमें कुछ याद करने वाली चीज़ें हैं। केस स्टडीज बेस्ड, अ, जो इसकी टेस्टिंग है वो कम है, यानी बज़ाहिर जो क्वेश्चन बनता है ना, नजर आता है, वो केस स्टडी स्टाइल में नजर आ रहा होता है। उसने डेढ़ दो पैराग्राफ दिए होते हैं हमसे, कुछ पार्टीज का डिस्कशन हो रही होती है और हमसे कमेंट करने को कहता है कि आप इस सिचुएशन में क्या करेंगे। लेकिन जब आप उसको, उस क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को डीकोड करते हैं ना, समझते हैं, तो आपको पता चलता है कि असल में ये रिप्रोडक्शन का ही क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है। तो यूँ समझ लीजिए कि ये चैप्टर 80% case study based, sorry, reproduction based है और 20% केस स्टडी बेस्ड है। रिलेटेड पार्टीज हमेशा से एक क्रिटिकल एरिया रहा है हमारे ऑडिट प्रोफेशन में, एक क्रिटिकल एरिया रहा है हमारे ऑडिट प्रोफेशन में। रि-, क्यों? पहले मैं इसकी डेफिनेशन या कंसेप्ट आपके साथ शेयर कर लेता हूँ, रिलेटेड पार्टीज हैं क्या, फिर उसके बाद हम ये डिस्कस करेंगे कि क्यों ऑडिटर के लिए ये एक क्रिटिकल एरिया। रिलेटेड पार्टी जैसे नाम से जाहिर है, ऐसी पार्टीज, लफ्ज पार्टी से क्या मुराद है भला? लफ्ज पार्टी से याद रखें मुराद इंडिविजुअल भी है और ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं। ऑर्गेनाइजेशन कह लें या कंपनीज कह लें, पार्टी से मुराद दोनों है। रिलेटेड से क्या मुराद होते हैं?
जो कि जिनके साथ कोई रिलेशनशिप हो। अच्छा, क्वेश्चन ये है कि हम नेचुरल पर्सन है, हमारा तो चले कुछ नेचुरल पर्सन के साथ रिलेशनशिप होता है, हमारे वालदैन है, हमारे बहन भाई है, हमारा इनके साथ एक रिलेशनशिप, हमारी बात की को ये वेटेज देते हैं, उनकी बात को हम वेटेज देते हैं। कुछ रिलेटेड पार्टीज हैं जिनका हमारे ऊपर इन्फ्लुएंस है। इन्फ्लुएंस का मतलब हम अपनी डिसीजन मेकिंग में उनको कंसीडर करते हैं, वो अपनी डिसीजन मेकिंग में हमसे मशवरा लेते हैं, ये, ये कहलाता है इन्फ्लुएंस। और कुछ रिलेटेड पार्टी ऐसी होती हैं जिनका हम पे कंट्रोल है। कंट्रोल का मतलब ये कि हम अपनी मर्जी से फैसले नहीं कर सकते। जैसे हमारे बहन भाई जो हैं उनका हम पे इन्फ्लुएंस है, हमारा उन पे इन्फ्लुएंस है, लेकिन जो हमारे वालदैन हैं उनका हम पे कंट्रोल है। तो रिलेटेड पार्टी में अक्सर दो अल्फाज बोले जाते हैं, इन्फ्लुएंस और कंट्रोल। इनका फर्क आपने जहन में रखना है। हाँ, जो पार्टी जिसका इन्फ्लुएंस है हम पे वो भी रिलेटेड पार्टी है, और जिसका कंट्रोल है हम पे वो भी रिलेटेड पार्टी, या जिस पे हमारा कंट्रोल है वो भी रिलेटेड पार्टी है, वो भी रिलेटेड पार्टी। तो रिलेटेड पार्टी का मतलब ऐसे इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशंस जिनका हम पे इन्फ्लुएंस या कंट्रोल है या जिन पे हमारा इन्फ्लुएंस या कंट्रोल है, ये वाइस वर्सा रेसिप्रोकल रिलेशनशिप है, वो है रिलेटेड पार्टीज। जिस तरह हम नेचुरल पर्सन की रिलेटेड पार्टीज हैं, क्या हमारा ऑडिट क्लाइंट जो कि नॉर्मली एक कंपनी है उसकी भी रिलेटेड पार्टीज होती हैं? बिल्कुल, उसकी भी रिलेटेड पार्टीज होती हैं। उसकी रिलेटेड पार्टी कौन सी हो सकती हैं? उसकी होल्डिंग कंपनीज, सब्सिडरी कंपनीज, उसकी एसोसिएटेड कंपनी। अरे एक मिनट ठहरे, होल्डिंग कंपनी कौन सी होती है? शेयर होल्डिंग हो। सब्सिडरी कौन सी होती है? अगर हमारे क्लाइंट के 50% से ज्यादा शेयर किसी के पास हैं वो होल्डिंग, और अगर हमारे क्लाइंट के पास किसी कंपनी के 50% से ज्यादा शेयर हैं तो क्लाइंट होल्डिंग और दूसरी कंपनी सब्सिडरी। अच्छा, एसोसिएटेड भी आपने लफ्ज बोला, एसोसिएटेड कंपनी क्या होती है?
जहाँ कोई बड़ा बंदा बैठा हुआ हमारा डायरेक्टर वगैरह डायरेक्टर बैठा।
जिसके 20% शेयर्स हो। एक और भी रूल था, कॉमन डायरेक्टरशिप। शाबाश शाबाश, कॉमन डायरेक्टरशिप, बिल्कुल बिल्कुल, वो आपको एसोसिएटेड कंपनी, वो आपने लॉ में शायद कंपनी लॉ में पढ़ी होगी, डेफिनेशन आपको याद आ गई कि एसोसिएट के वो होल्डिंग, सब्सिडरी और कॉमन डायरेक्टरशिप और कॉमन शेयर होल्डिंग, बिल्कुल ठीक है। मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें सिर्फ डेफिनेशन का वो हिस्सा फोकस करूंगा जो ऑडिट पॉइंट ऑफ व्यू से अहम है, यहाँ पे पूरा लॉ का कंसेप्ट नहीं डिस्कस करूंगा। मुझे बताइए, अगर क्वेश्चन में आपको ये कह दे कि एक डायरेक्टर है, वो एबीसी कंपनी में डायरेक्टर है, वो डीईएफ में भी डायरेक्टर है, इस इंफॉर्मेशन से आपने क्या अंदाजा लगाया? एबीसी और डीईएफ दोनों एसोसिएटेड का, एसोसिएटेड कंपनी लॉ की टर्म है, ऑडिट की टर्म क्या है? रिलेटेड पार्टीज। बात ठीक है आपकी, दोनों एसोसिएटेड कंपनीज हैं, और ऑडिट में एसोसिएटेड कंपनीज का मतलब क्या? रिलेटेड पार्टीज है। तो इससे हमें पता चल गया ये रिलेटेड पार्टीज हैं। अच्छा, आप जहन में रखिएगा, हम जो ऑडिटर है ना, हम रिस्क की बेस पे काम कर रहे होते हैं। बाज़ औक़ात कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं लॉ उनको कवर नहीं करता, लेकिन हम बताइए, हमें एज ऑडिटर अपनी जजमेंट की बेस पे, रिस्क की बेस पे उनको कंसीडर करना चाहिए कि नहीं करना? याद रखिए कुछ ऐसी रिक्वायरमेंट्स हैं कुछ जगहों पे, कुछ एरियाज पे जिन पे लॉ साइलेंट है, लेकिन एज ऑडिटर हम उनको भी कवर करते हैं, हालांकि लीगली रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन हमारी असेसमेंट होती है। जैसे कुछ जगहों पे लॉ ये कहता है कि रिलेटेड पार्टीज के हवाले से हमारी कोई रिक्वायरमेंट नहीं, चाहे डिस्क्लोज करो चाहे ना करो, लेकिन एज ऑडिटर हम मैनेजमेंट से कहते हैं लॉ ने रिक्वायर नहीं किया लेकिन हमारा रिस्क है, हमें लिस्ट दो। मैनेजमेंट कहती है ओ भाई लॉ ने नहीं रिक्वायर किया रिलेटेड पार्टीज के लिस्ट बनाना, आप क्यों कर रहे हैं? हम क्या कहते हैं, हमारा रिस्क है कि रिलेटेड पार्टीज में गड़बड़ हो सकती है। बहरहाल पहले तो स्टार्ट यहां से करते हैं, रिलेटेड पार्टी होती क्या है, ये आपको पता चल गया। हमारे क्लाइंट के एसोसिएटेड होल्डिंग सब्सिडीज है, ठीक है। अगला क्वेश्चन मेरा, क्या कंपनी जिसका हम ऑडिट कर रहे हैं उसकी holding subsidiary company related party है, एसोसिएटेड कंपनी रिलेटेड पार्टी है? सोच के जवाब दीजिएगा। क्या हमारे क्लाइंट का director, chief executive, majority share holder ये रिलेटेड पार्टी है? ये है? पक्की बात है, पक्की बात। अच्छा आगे चलें, हम जिस कंपनी का ऑडिट कर रहे हैं उसके डायरेक्टर की वाइफ ये रिलेटेड पार्टी है क्या नहीं?
रिलेटेड पार्टी है,
हाँ, स्पाउस।
और डायरेक्टर का भाई रिलेटेड पार्टी है कि नहीं?
है भाई भी है।
अच्छा एक मिनट ठहरे, एक मिनट ठहरे, चिल्ड्रन और वाइफ, एक मिनट ठहरे, एक मिनट भाई के साथ जरा मुझे ये बताइए, इन्होंने कहा सर डायरेक्टर के स्पाउस और जो चाइल्ड है वो तो रिलेटेड पार्टी है, उसका भाई रिलेटेड पार्टी नहीं है, यही कहा ना आपने? क्यों, ये आपने कहाँ पढ़ा? लॉ में पढ़ा। एग्जैक्टली यही समझाना चाह रहा था। लॉ का स्कोप जो है वो लिमिटेड होता है, लेकिन हमारा ऑडिट का स्कोप याद रखिए उससे वाइड है। हमारे ऑडिट में ये कहता है, जरा सोचें रिलेटेड पार्टी को हम क्यों पढ़े हैं, क्योंकि रिलेटेड पार्टी के साथ मिल के मैनेजमेंट फ्रॉड करती है, रिलेटेड पार्टी के साथ मिल के मैनेजमेंट फ्रॉड करती है। तो एज ऑडिटर्स देखिए, अगर मैं लॉ पढ़ा रहा होता ना तो आपको कहता लॉ ने जो चीज जहां जहां जैसे बताई हुई है ना, एक लफ्ज नहीं आगे पीछे करना, वैसे ही अप्लाई करो। मैं ऐसे ही कह रहा था और आपको ऐसे ही सिखाया जाता है लॉ में। लेकिन एज ऑडिटर जो हमारा स्कोप ऑफ वर्क है ना वो वाइड है। अगर हमें ये लग रहा हो ऑडिट में कि सीएफओ या डायरेक्टर स्पाउस के साथ नहीं, ब्रदर के साथ मिलके, फादर के साथ मिलके कुछ गड़बड़ कर रहा है, तो याद रखें वो भी हमारी रिलेटेड पार्टी में कवर हो जाता है। इन शॉर्ट ऑडिट में रिलेटेड पार्टी की डेफिनेशन वाइड है एज कंपेयर टू लॉ, ये समझाना चाह रहा हूं। तो रिलेटेड पार्टी समझ आ गई क्या है? होल्डिंग भी है, सब्सिडरी भी है, इंडिविजुअल भी है, वो, वो की मैनेजमेंट के लोग भी हैं या शेयर, और वो उनके रिश्तेदार भी रिलेटेड पार्टी, उनके रिश्तेदार भी रिलेटेड पार्टी। रिलेटेड पार्टी समझ आया क्या है? रिलेटेड पार्टी समझ, अच्छा आगे चले, रिलेटेड पार्टीज की अंडरस्टैंडिंग क्यों हमारे लिए जरूरी है?
अच्छा, आपसे दो तीन छोटे छोटे क्वेश्चन पूछता हूँ जल्दी जल्दी। आप एक कंपनी के, अ, चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, कंपनी लॉस में जा रही है, आपकी प्रोडक्ट ऐसी है कोई भी नहीं बेच रहा, कोई भी नहीं खरीद रहा, वो बिक नहीं रही। अब ये रेंट करीब है, अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अच्छा रिजल्ट ना दिखाया तो हो सकता है आपको रिमूव कर दिया जाए। आप क्या करें, ये लास्ट मंथ आ गया, सारे credit sale record, fake sale record करेंगे, डेटर्स डेबिट सेल, लेकिन आप पकड़े जाएंगे, ऑडिटर आएगा पकड़ लेगा। कैसे? एक, एक तो हमने ये पढ़ा हुआ है ईयर एंड के करीब ट्रांजैक्शन में रिस्क ज्यादा होता है, ऑडिटर कहेगा मेरा रिस्क ज्यादा है, इन, इन वाली क्रेडिट इन वाले डेटर को तो जरूर कवर करना है, वो कंफर्मेशन लेटर सेंड करेगा जिसे जवाब ही नहीं आएगा उसका, ठीक है, वो जो, तो ऑडिटर का रिस्क बढ़ जाएगा।
आएगा ही नहीं।
तो वो फर्दर प्रोसीजर परफॉर्म करते हुए चांसेस हैं फेक इस ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई कर ले, ऐसा ही है।
यस।
आप फिर क्या करेंगे भला,
कैश नोट
आप डेटर्स में जब डेबिट करेंगे ना किसी पार्टी को, आप किसी जेन्युइन फेक पार्टी को डेबिट नहीं करेंगे, फेक पार्टी को डेबिट करें पकड़े जाते हैं हम, किसी जेन्युइन पार्टी को डेबिट करें, और वो कौन सी होगी, वो आपके रिलेटेड, आपका वो हो सकता है आपके भाई की कंपनी हो, या हो सकता है कि कोई सब्सिडरी कंपनी हो, जिसको आपने ये कहा हो कि हम जो प्रोडक्ट सेल नहीं ना हो रही वो आपको सेल कर रहे हैं, वो कंपनी, वो बंदा कहेगा भाईजान ये प्रोडक्ट तो 20 साल पुरानी है, ये तो मुझे नहीं चाहिए।
बहुत एक्सटेंड
आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे बेफिक्र रहे, हम आपसे कौन सा पैसा मांग रहे हैं, हम सिर्फ ज-, दिसंबर के महीने में ये सेल रिकॉर्ड करना चाहते हैं, जनवरी के महीने में आप ये वापस कर दीजिएगा, हम सेल रिटर्न की एंट्री डाल देंगे, इस साल के तो प्रॉफिट्स ओवरस्टेट हो जाएंगे, अगले साल के अगले साल देखेंगे, तब कोई और जुगाड़ लगाएंगे। अब देखें, अगर तो कोई रिलेटेड पार्टी ना ना हो, अनरिलेटेड पार्टी है, वो आपकी बात से कभी भी एग्री नहीं करेगी, वो कहेगी भाई गलत काम है, मैं क्यों साथ दूं आपका बिला वजह के। लेकिन जो रिलेटेड पार्टीज है वो आपका साथ दे सकते हैं, इसीलिए रिलेटेड पार्टीज में हम कहते हैं रिस्क ज्यादा है। और एग्जाम्पल शेयर करते हैं, कुछ कंपनीज सीएफओ, अब ये कुछ रियल एग्जाम्पल भी है, सीईओ ने अपने भाई से कहा यार हम ना मार्केट से सामान उठ खरीदते हैं, ठीक है, और रूटीन में हमें लकड़ी की जरूरत पड़ती रहती है, कोई कारोबार में या कोई और आइटम होगी उसकी जरूरत पड़ती रहती है, तो मार्केट से हम 1000 रुपए के लिहाज से पर यूनिट खरीदते हैं, मैं सीईओ हूं, फाइनल अप्रूवल मैंने देनी है, तुम ऐसा करो अपनी सरकारी नौकरी छोड़ो, एक कंपनी बना लो, बिजनेस बना लो, दुकान बना लो, तुम कोटेशन देना, मैं तुम्हारी कोटेशन को प्रूव कर दूंगा। हमारा ऑडिट में एक रूल होता है कि आपने जब कभी परचेज करनी है ना, कम से कम 3 कोटेशन लेनी है। सीईओ क्या करता था, जितनी भी कोटेशन उसके पास आती थी ना वो देखता था, किसी ने 1500 की कोटेशन दी, किसी ने 1200 की, किसी ने 1000 की, किसी ने 800 की, किसी ने 600 की। वो क्या करता था, अपने भाई को कहता था मेरे पास नहीं, लॉस नहीं, लॉस छह, 600 पे तो दूसरे भी प्रॉफिट कमा रहे हैं, फ्रॉड करने का फायदा, फ्रॉड करने का फायदा तो तब है जब ज्यादा प्रॉफिट हो। वो 600 और 800 की कोटेशन को फाड़ के फेंक देता था, शो ही नहीं करवाता था।
शो ही नहीं करता
और जो 1200 वाली होती थी ना, अपने भाई से कहता था 1190 रुपए की कोटेशन डालो, मैं इसको प्रूव कर दूंगा।
फिर कोटेशन अप्रूव, यानी वही चीज़ जो मार्केट में हाफ रेट में मिल सकती थी। और फिर कहता था देखें सर मैंने तो पैसे बचाए हैं, ये तो 1500 की कोटेशन आई हुई थी या 1200 की आई थी, मैंने देखे उससे सस्ता रेट लेके दिया आपको, हालांकि असल में मार्केट रेट कुछ और था। तो इस तरीके से फ्रॉड होते रहे हैं। फिर बाद में पता चलता कि मिलियंस ऑफ डॉलर जो है वो उन्होंने इस तरीके से कमाया है कि कंपनी को ओवरचार्ज किया। इसी तरह इसमें तो कंपनी को वो चीजें बेच रहा था ना, अगर कंपनी दूसरों की चीजें बेच रही हो, बाज़ औक़ात ऐसे भी होता था कंपनी ने अपने एसेट्स बेचने हैं, तो मार्केट में एसेट्स फॉर एग्जांपल अगर, अ, प्राइस 1000 है तो अपनी रिलेटेड पार्टीज को 400, 500, 600 में चीजें बेच देते हैं। यह भी एक तरीका है कि जब परचेज करनी है हाई रेट पे परचेज करो, जब सेल करनी है रिलेटेड पार्टी का लो रेट पे सेल करो। इससे भी कॉमन, ये कॉमन मेथड है फ्रॉड करने का। और आप खुद सोचें इस तरह की ट्रांजैक्शन रिलेटेड पार्टी के साथ ही होगी, कोई अनरिलेटेड पार्टी को क्यों बेनिफिट, कोई क्यों फायदा देगा। इस तरह की और बहुत सी फ्रॉडुलेंट ट्रांजैक्शन है जब हमारे सामने आई तो हमें यह पता चला कि रिलेटेड पार्टीज फ्रॉड करने के लिए एक अहम अपॉर्चुनिटी है, टूल है, तरीका है। रिलेटेड पार्टीज को इस्तेमाल करते हुए लोग ऐसी ट्रांजैक्शंस करते हैं जो फेयर नहीं होती, जो आर्म लेंथ बेसिस पे नहीं होती। और ये नेचुरल है, देखें ये नेचुरल है। इवन अगर आप भी किसी जगह पे किसी कंपनी में बैठे हो ना, सोचे जरा खुद को, अपने आप को स्पेशल में रख के सोचे, आपका भाई आ जाता है आपकी दुकान पे, आप बिजनेस कर रहे हैं, भाई आ जाता है आपकी दुकान पे, क्या आप अपने भाई को वही रेट ऑफर करेंगे जो जनरल पब्लिक को देते हैं? मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स वो ऑफर नहीं करेंगे, डिस्काउंट ज्यादा करेंगे, हाँ, दे रहे हैं। अच्छा चलें ज्यादा भी सही, कम अज कम इससे तो एग्री करते हैं कि वो आर्म लेंथ बेसिस पे रेट नहीं होगा, चांसेस है ना। इसी वजह से रिलेटेड पार्टी हमारे लिए एज ऑडिटर क्रिटिकल कंसेप्ट है कि रिलेटेड पार्टी के साथ जो ट्रांजैक्शंस हैं उनमें रिस्क ज्यादा। याद रखें जहां कहीं रिलेटेड पार्टी आ जाए उसमें by default, by default risk of fraud high होता है। इसीलिए दुनिया में अक्सर फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क्स जो हैं, इवन आईएफआरएस में भी, बल्कि कंपनीज एक्ट में भी ये रिक्वायरमेंट है कि जब कभी कोई कंपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने लगे ना, तो वो रिलेटेड पार्टी के साथ जितनी भी ट्रांजैक्शंस हैं उनको डिस्क्लोज करे। बल्कि वो दो चीजें कहते हैं, कहते हैं जरा गौर से सुनिएगा, कहते हैं एक लिस्ट ऑफ रिलेटेड पार्टीज डिस्क्लोज करो और दूसरा उसके साथ ट्रांजैक्शन भी डिस्क्लोज करो। एक मेंबर ने पूछा, उसने कहा सर मेरा क्लाइंट ऐसा है जिसकी रिलेटेड पार्टीज तो हैं, पूरे साल में रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन कोई नहीं है, मैंने कुछ डिस्क्लोज करना है। मैं कहा हाँ जी डिस्क्लोज करना है, लिस्ट डिस्क्लोज कीजिए, उसके आगे ट्रांजैक्शन में नील लिख दे, लेकिन लिस्ट डिस्क्लोज करनी है। ये किस वजह से? ताकि पता चल सके यूजर्स को कि रिलेटेड पार्टी के साथ क्या ट्रांजैक्शन है, किस नेचर की ट्रांजैक्शन है, क्या खरीद रहे हैं, क्या बेच रहे हैं।
ठीक, आपको अगर याद हो तो ये कंसेप्ट मैं आपका लिंक करवाता हूँ सी लॉ से। आप में से जिन स्टूडेंट ने सी लॉ पढ़ा हुआ है उसमें एक टॉपिक होता था डिस्क्लोजर ऑफ डायरेक्टर्स इंटरेस्ट।
उसमें वो बताता था कि मेरा किस किस से ताल्लुक
असल में अगर देखें ना तो वो ये रिलेटेड पार्टी का डिस्क्लोजर होता था कि डायरेक्टर का जिस ट्रांजैक्शन में भी इंटरेस्ट है उसने उसको डिस्क्लोज करना, लेकिन वो डिस्क्लोजर था मीटिंग्स के हवाले से। हम जो डिस्क्लोजर पढ़े हैं ना ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के हवाले से है। लेकिन क्या आप एग्री करते हैं कि अगर डायरेक्टर का किसी ट्रांजैक्शन में इंटरेस्ट हो वो बायस हो सकते हैं, वो अनफेयर एडवांटेज पहुंचा सकते हैं, तो ये इंटरेस्ट डिस्क्लोज होने चाहिए ट्रांसपेरेंसी के लिए। इसीलिए ये स्टैंडर्ड बनाया गया है। ये स्टैंडर्ड हमें क्या सिखाता है कि रिलेटेड पार्टीज क्या हैं, एज ऑडिटर हमारी क्या जिम्मेदारी है, हमने क्या प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं रिलेटेड पार्टी के हवाले से, और अगर कभी रिलेटेड पार्टी के हवाले से कोई रिस्क हमारे सामने आ जाए तो हमारे फर्दर प्रोसीजर्स क्या होंगे। इन शॉर्ट ये पूरे का पूरा स्टैंडर्ड क्या बताता है कि रिलेटेड पार्टी के हवाले से डिफरेंट सिचुएशंस हमारे सामने क्या आ सकती हैं और हमने हर सिचुएशन में क्या करना है। आज का जो हमारा लेक्चर है वो इंट्रोडक्शन ही है सिर्फ, उसमें हम कोई बहुत ज़्यादा टेक्निकल कंसेप्ट डिस्कस नहीं करेंगे। कल हम कुछ चीज़ें कंसेप्ट इसमें ऐड करेंगे। आज का लेक्चर हमारा इजी है, लेकिन आज के लेक्चर में ही कल हमने जो कुछ पढ़ना है मैं उसकी बेस आपके साथ शेयर कर दूंगा। पढ़ने क्या जा रहे हैं हम, टॉपिक है हमारा रिलेटेड पार्टी। आज हम स्टडी करेंगे इंट्रोडक्शन, रिलेटेड, जैसे अभी हमने डेफिनेशन शेयर की, कुछ ट्रांजैक्शन मैंने आपको बताई रिलेटेड पार्टी के साथ क्या हो सकती हैं, और फिर रिलेटेड पार्टी के हवाले से मैनेजमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं और ऑडिटर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन में डेफिनेशन, रिलेटेड पार्टी होती क्या है? कहता है रिलेटेड, हर वो पार्टी रिलेटेड पार्टी है जिसका हम पे इन्फ्लुएंस है या कंट्रोल है। इन्फ्लुएंस और कंट्रोल में फर्क बता चुका हूं आपको। अच्छा, ये ना टू वे में चलता है, यानी जिसका हम पे या हमारा जिस पे इन्फ्लुएंस या कंट्रोल है वो रिलेटेड पार्टी है। एग्जाम्पल्स क्या, अच्छा एग्जाम्पल वो से बड़ी केस स्टडी में एग्जाम्पल्स देगा आपको। एसोसिएटेड कंपनीज जिसमें होल्डिंग कंपनी सब्सिडरी कंपनी भी है, ये रिलेटेड पार्टीज हैं। केस स्टडी में पहचानना है ये आपने कि associated companies, holding company, subsidiary company ये क्या है, related parties. Majority share holder या की मैनेजमेंट, ये रिलेटेड पार्टी है। यहाँ पे मेजोरिटी शेयर होल्डर से मुराद वो शेयर होल्डर नहीं जिसके पास 50% से ज्यादा शेयर्स हो, यहाँ पे मेजोरिटी से मुराद वो है जिसके पास सबसे ज्यादा शेयर्स हो।
दोनों कंपनी में
अगर किसी के पास 9% शेयर्स हैं और बाकी किसी शेयर होल्डर के पास 9% शेयर्स नहीं है, तो ये 9% वाला मेजोरिटी शेयर होल्डर है। ठीक है, मेजोरिटी शेयर होल्डर की, की मैनेजमेंट से क्या मुराद है? देखिए ऑडिट प्रोफेशन ना अपने आप को लिमिट नहीं करता, वो कहता है जहां पे आपको रिस्क नजर आए ना वो आपकी चीज आपके स्कोप में है। तो यहाँ पे की मैनेजमेंट लॉ होता है ना, लॉ बताता की मैनेजमेंट से क्या, वो कहता है चीफ एग्जीक्यूटिव या डायरेक्टर। यहाँ पे वो क्या कह रहा है, की, की मैनेजमेंट से मुराद क्या है, हर वो पर्सन जो मैनेजमेंट में इन्वॉल्व है, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने में हिस्सा ले रहा है, वो की मैनेजमेंट में आएगा। इस डेफिनेशन के लिहाज से सीएफओ भी की मैनेजमेंट में, डायरेक्टर भी, चीफ एग्जीक्यूटिव्स भी, मेजोरिटी शेयर, ये सारे की मैनेजमेंट में। की मैनेजमेंट को उसने डिफाइन कर स्पेसिफाई नहीं किया, कोई भी आ सकता है। एग्जाम में सीएफओ का एग्जांपल दे तो आपने ये नहीं कहना लॉ में तो सीएफओ शामिल नहीं था, ऑडिट में रिलेटेड पार्टी होगी वो। आगे चलते हैं, देयर फैमिली मेंबर, किन के फैमिली मेंबर? की मैनेजमेंट के या मेजोरिटी शेयर होल्डर के। इसका मतलब है डेफिनेशन मजीद वाइड हो रही है कि कंपनी भी, उस कंपनी के अंदर जो शेयर होल्डर मैनेजर्स हैं वो भी, और उनके रिलेटिव्स भी, और आगे फर्दर उनके रिलेटिव्स की कंपनीज भी। चीफ एग्जीक्यूटिव जब फ्रॉड करेगा कंपनी के साथ कैसे करेगा? अपने भाई की कंपनी के थ्रू, जिसे एग्जांपल दी थी। तो मुझे बताइए अगर ऑडिट के दौरान में कुछ ऐसी ट्रांजैक्शंस हैं जो कि हमारे क्लाइंट की चीफ एग्जीक्यूटिव के भाई की कंपनी के साथ हैं, हमें उनके ऊपर फोकस करना चाहिए कि नहीं ऑडिट? तो इसका मतलब है रिलेटेड पार्टी की डेफिनेशन उस भाई की कंपनी को कवर कर रही होनी चाहिए। यही वो बता रहा है, देयर कंपनीज। क्लियर हुआ? अब एग्जाम में कोई भी सिचुएशन अगर इनमें से आए फौरन पिक कर लेंगे रिलेटेड पार्टी है। उसने कहा कंपनी ने डिजाइन करवाने अपना हेड ऑफिस शिफ्ट कर रही है कराची से मुल्तान, और न्यू ऑफिस का जो डिजाइन है वो सीएफओ की वाइफ फैशन डिजाइनर है, उसने डिजाइन किया, ठीक है, डिजाइनिंग का काम उसने किया। बताइए इस ट्रांजैक्शन में कोई प्रॉब्लम है? क्या प्रॉब्लम है? रिलेटेड पार्टी, शाबाश। इसी तरह आपने आइडेंटिफाई करना है रिलेशनशिप को। डायरेक्टर है एक कंपनी में, डायरेक्टर एक पर्सन मिस्टर एक कंपनी में डायरेक्टर है, दूसरी कंपनी में चीफ एग्जीक्यूटिव है, इन दोनों कंपनी की ट्रांजैक्शंस है, क्या प्रॉब्लम है? रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन, शाबाश। रिलेटेड पार्टी रिलेटेड पार्टीज क्या होती है समझ आ गया? रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन में रिस्क हाई क्यों होता है? Why risk is high in related party transaction? बहुत से रिस्क ऑफ फ्रॉड होता है, risk of completeness. Risk of completeness का मतलब क्या है कि रिलेटेड फ्रेमवर्क या लॉ कहता है कि रिलेटेड पार्टी के साथ जो भी ट्रांजैक्शंस है वो आपने डिस्क्लोज करनी है। मैनेजमेंट सारी के सारी ट्रांजैक्शन डिस्क्लोज नहीं करते, अंडरस्टेटमेंट। अच्छा, इसमें एरर भी हो सकता है, फ्रॉड भी हो सकता है, जानबूझ के इंटेंशनली रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन को कंसील किया गया हो। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि जानबूझ के नहीं अनजाने ट्रांजैक्शन की, जैसे फर्ज कीजिए अगर किसी डायरेक्टर का इंटरेस्ट है किसी ट्रांजैक्शन में, तो जब तक वो डायरेक्टर दूसरे डायरेक्टर्स को नहीं बताएगा बाकी लोगों को पता नहीं चलेगा, ठीक है। या समटाइम ऐसा भी होता है कि जो ट्रांजैक्शंस हैं वो जो मैनेजमेंट का इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है वो उन रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन को अलहदा से आइडेंटिफाई नहीं कर पाता। जैसे एक कंपनी के अगर पचास डेटर्स हैं, हर डेटर का अलहदा अकाउंट होता है। उसूली तौर पे होना क्या चाहिए कि मैनेजमेंट डायरेक्टर को चाहिए कि जितने भी डेटर्स हैं उनको एनालिसिस करे, जो जो रिलेटेड पार्टी है उनको अलहदा से स्टैटिक मार्क कर दें कि ये ये रिलेटेड पार्टी, ताकि जब कभी रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई करना हो ना, आसानी के साथ इन बैलेंसेस से हम ट्रांजैक्शंस को एक्सट्रैक्ट कर सकें।
लेकिन अगर इंफॉर्मेशन सिस्टम में ये स्टैटिक मार्क करने की ऑप्शन ही नहीं, सम टाइम एग्जाम्पल दे रहा हूँ, सम टाइम इस तरह होता है कि सिस्टम के अंदर रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन को अलहदा से आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता, तो उसमें मैनेजमेंट चाहते हुए भी complete related party transaction disclose नहीं कर सकेंगे। वो अंदाजा लगाएंगे लेकिन रेडिली अवेलेबल नहीं होगा डिस्क्लोजर। तो कंप्लीटनेस का रिस्क है। कंप्लीटनेस का रिस्क का मतलब क्या है कि सारी की सारी रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन डिस्क्लोज नहीं हो सकेंगे, कुछ स्किप हो सकते हैं। रिस्क ऑफ फ्रॉड है, इसका मतलब क्या है कि रिलेटेड पार्टी के साथ मिलके कंपनी ने या मैनेजमेंट ने फ्रॉड किया होगा। तीसरा, not at arm length base, जो ट्रांजैक्शन है रिलेटेड पार्टी के साथ वो नॉर्मली आर्म लेंथ बेसिस पे नहीं होती। आर्म लेंथ बेसिस का मतलब क्या है? मार्केट टर्म्स एंड कंडीशन पे नहीं होगी। एग्री करते हैं? और फोर्थ, सम टाइम ये ट्रांजैक्शंस कॉम्प्लेक्स होती हैं। ठीक है, ये कुछ रीजंस हैं कि रिलेटेड पार्टी में रिस्क क्यों हाई है। अच्छा मुझे बताइए, ये अभी तक की सारी डिस्कशन के बाद क्या आप इस नतीजे पे पहुंच गए हैं कि जिस ट्रांजैक्शन में रिलेटेड पार्टी इन्वॉल्व होगी उसमें रिस्क है? बस अभी तक फिर केस स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ आ गई हमें। और क्वेश्चन में रिलेटेड पार्टी को आइडेंटिफाई भी कर लेंगे ना। ये मैंने आपको जो रिलेशनशिप की एग्जांपल दी ना, ये, ये जो तीन चार example, associated company, majority share holder, ये केस स्टडी में यूज करेगा। ठीक है। अच्छा, अब हमारा अगला काम क्या है? हमारा अगला काम ये है, रिलेटेड पार्टी तो हमने समझ लिया क्या होती है, हमें यह भी पता होना चाहिए कि रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन की एग्जांपल क्या है। देखिए, रिलेटेड पार्टी अलहदा कंसेप्ट है, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन अलहदा कंसेप्ट है। मैंने अभी एग्जांपल बताई आपको। समटाइम ऐसा होता है कि रिलेटेड पार्टीज होती हैं, ट्रांजैक्शन के साथ नहीं होती। ठीक है, तो रिलेटेड पार्टी तो हमने समझ लिया कौन कौन, रिलेटेड पार्टी के साथ नॉर्मली ट्रांजैक्शन कौन कौन सी होती हैं, अब ये भी समझ लीजिए, क्योंकि केस स्टडी में वो जब आपको रिलेटेड पार्टी इन्वॉल्व करेगा तो उसके साथ साथ कोई ना कोई ट्रांजैक्शन भी देगा कि इसके साथ ये ट्रांजैक्शन हुई है। आपने इन दो एग्जांपल्स आपके सामने रख रहा हूं, ठीक है, बाकी और भी एग्जांपल है लेकिन मेन कंसेप्ट दो एग्जांपल की बेस पे बिल्ड करवाना मैंने। पहली एग्जांपल रिलेटेड पार्टी के साथ sale and purchase of assets. क्या रिलेटेड पार्टी के साथ एसेट्स की सेल परचेज हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। पुराने फिक्स एसेट पड़े थे बेच दिए, ठीक है, या रेगुलर कस्टमर्स को सेल करते हैं, किसी रिलेटेड पार्टी ने आके कहा सर हमें भी ये चीज सेल कर दीजिए। इस सेल ऑफ एसेट्स में इन्वेंट्री भी आ गई, फिक्स एसेट भी आ गया। नॉर्मली आपने देखा होगा कुछ कंपनीज की पॉलिसीज होती हैं कि जो एसेट्स पुराने हो गए उन्हें बुक वैल्यू पे डायरेक्टर्स को बेच दिया जाए। ये भी एक रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है। तो पहली एग्जांपल क्या है रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन की? Sale and purchase. देखिए, sale and purchase of assets, sale भी हो सकती है, परचेज भी हो सकती है। एसेट्स, एसेट्स से मुराद इन्वेंट्री भी, फिक्स है, यानी करंट नॉन करंट दोनों। क्लियर? दूसरी एग्जांपल, पहली एग्जांपल ये, दूसरी example investment in associated companies.
इन्वेस्टमेंट आपको अगर जिन स्टूडेंट्स ने लॉ पढ़ा हुआ है, कितने स्टूडेंट्स ने वैसे लॉ पढ़ा हुआ है? कंपनी लॉ तकरीबन सबने पढ़ा, शाबाश। अच्छा, अपने पास होना जरूरी नहीं है, पढ़ा होना जरूरी है, पढ़ा होना जरूरी है, क्योंकि पास होने वाले में और फेल होने वाले में दोनों के नॉलेज में ज्यादा फर्क नहीं होता। अमूमी तौर पे मैंने देखा है, अनलेस के मार्क्स ट्वेंटी से कम हो, बीस से कम मार्क्स हो, उसका मतलब यह है कि इसको नहीं, लेकिन नॉर्मली बहरहाल इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएटेड कंपनी का क्या मतलब है कि किसी एसोसिएटेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट की। अच्छा, आपको याद है वहां पे इन्वेस्टमेंट को डिफाइन भी करता था, इन्वेस्टमेंट से क्या मुराद है, क्या कहता था? इन्वेस्टमेंट से मुराद है आप उस कंपनी के शेयर्स खरीदें, शेयर्स खरीदें वो भी इन्वेस्टमेंट, और लोन दें तो वो भी इन्वेस्टमेंट है। याद है? आगे भी देखें, लेकिन ऑडिट की हद तक यही दो काफी हैं। अगर आप किसी एसोसिएटेड कंपनी को लोन देते हैं वो भी रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है, अगर उसके शेयर्स खरीदते हैं और अगर वो हमारी कंपनी के शेयर्स खरीदती है यानी हमारे क्लाइंट के, वो भी रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है। ये दोनों एग्जाम्पल समझ आई आपको? एग्री करते हैं रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन होती है। मुझे दोनों में फर्क बता सकते हैं कोई? पहली ट्रांजैक्शन दूसरी ट्रांजैक्शन में क्या फर्क है दोनों में? ये रिलेटेड कंपनीज के साथ है, ये भी रिलेटेड कंपनी के साथ हो सकती है, ये भी रिलेटेड पार्टी, दोनों रिलेटेड पार्टी के साथ हो सकती है, ये फर्क नहीं है कि एक रिलेटेड पार्टी के साथ दूसरे। शाबाश। जो पहली वाली ट्रांजैक्शन है ये रूटीन की ट्रांजैक्शन है जो कंपनी रूटीन में करती रहती है, इसमें भी रिस्क है, ये नहीं कि इसमें रिस्क नहीं है, इसमें भी रिस्क है, लेकिन ये जो दूसरी ट्रांजैक्शन है ये नॉन रूटीन ट्रांजैक्शन है। इसे आप नॉन रूटीन ट्रांजैक्शन भी कह सकते हैं, या इसके लिए एक और लफ्ज बोला जाता है outside the normal course of business. ऊपर वाली ट्रांजैक्शन के लिए आप इसको रूटीन ट्रांजैक्शन भी कह सकते हैं, या ये भी कह सकते हैं ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस की transaction. Ordinary course of business क्या होता है? रूटीन में बिजनेस करते हुए जो ट्रांजैक्शन हो। और ये इन्वेस्टमेंट वाले, इसके लिए क्या लफ्ज बोला जाता है? Transaction outside the ordinary course of business. ठीक है, तो ये ट्रांजैक्शन जो है ये ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस की भी हो सकती है, outside the ordinary course of business की भी हो सकती है। ठीक? एक और एग्जांपल, अगर आप किसी Social कंपनी को लोन देते हैं, एसोसिएटेड कंपनी को लोन देते हैं, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है, लोन वापस लेते हैं, लोन देना भी रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन, लोन लेना भी रिलेटेड पार्टी, उसकी रीपेमेंट हमने की वो भी रिलेटेड पार्टी, उन्होंने हमसे की, वो भी related party transaction. Case study में उसने कहा एक एसोसिएटेड कंपनी है, उससे आपने लोन लिया हुआ है, आप उसको वापस तीन साल पहले लोन लिया हुआ है, उसको वापस नहीं कर पा रहे आप, और इस साल लोन के बदले में आपने शेयर इशू कर दिए, लोन के बदले में शेयर इशू कर दिए, क्या कोई रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है? ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस के आउटसाइड ऑर्डिनरी, आउटसाइड नॉर्मल कोर्स बिजनेस। ये जहन में रखिएगा एग्जाम्पल। आगे चलते हैं। अच्छा, अब ओ भाई, वो किधर गए? प्राइस, हाँ प्राइस शुरू करना था, उधार, हाँ उधार लेके प्राइस दो नहीं,
क्रिश्चियन की शेयर इशू करना था। ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਿਆ।
एक ट्रांजैक्शन बता रहा हूं,
वो दो पूछ रहे सवाल।
ट्रांजैक्शन बता रहा हूं, आपने उसमें रिस्क बताना है, रिस्क बताना है, ठीक है। हाँ, ड्यूरिंग the year आपने बताना उसमें रिस्क है कि नहीं है, तो क्या है risk. During the year company ने एक फिक्स एसेट डिस्पोज किया डायरेक्टर को, और इस पे 20% उसकी जो वैल्यू थी उसका लॉस रिकॉर्ड किया, यानी during the year fix asset sale किया एट लॉस। हाथ उठा के बोलना नहीं है किसने, हाथ उठा के इसमें से रिस्क कौन आइडेंटिफाई करेगा? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। जी,
मार्केट वैल्यू से कम प्राइस पे बेचा तभी ट्वेंटी परसेंट का लॉस।
मार्केट प्राइस से, यानी इन्होंने रिस्क आइडेंटिफाई किया कि transaction is not on arm length basis, ये रिस्क है आपका। और शाबाश, इधर दू-, दूसरे भाई थे आप, रिलेटेड शाबाश, ये इन्होंने इन, इनसे बेहतर अल्फाज में बताया। इन्होंने सिर्फ ये कहा था, क्या कह रहा है, हाँ, इन्होंने सिर्फ ये कहा था कि ये outside normal course of business transaction है। इन्होंने कहा, पहले कहा सर ये रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है, फिर कहा आउटसाइड नॉर्मल कोर्स ऑफ, शाबाश आप
बीस रुपए दे दें।
रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है, शाबाश। तीनों ने सही बताया, तकरीबन तीनों ने, लेकिन फिर भी पास नहीं हो पाए, फिर भी पास नहीं हो पाए, इसलिए कि एक कंसेप्ट मैंने आपको बताया था, आई कैप क्या कर रहा है, आई कैप एक केस के अंदर हाँ मल्टीपल इश्यूज को डिस्कस कर रहा है। अब जरा, हाँ बिल्कुल, अब जरा बताइए, रिलेटेड पार्टी तो सबने आइडेंटिफाई कर लिया था, एग्जामिनर कमेंट्स में भी कह रहे हैं रिलेटेड पार्टी सबने आइडेंटिफाई कर, लेकिन जिस हिडन इशू को आइडेंटिफाई नहीं कर पाए वो ये था कि जब फिक्स एसेट को डिस्पोज किया है मार्केट वैल्यू से कम पे किया है। इसकी एक रीजन ये हो सकती है रिलेटेड पार्टी का फ्रॉड हो, ये भी तो हो सकती है डेप्रिसिएशन ठीक ना हो, डेप्रिसिएशन ठीक ना हो, लाइफ एस्टिमेट ठीक नहीं किया गया, तो ये भी तो हो सकता है, ठीक है, कि आपने डेप्रिसिएशन पहले कम रिकॉर्ड करते रहे हैं जिसकी वजह से आपकी बुक वैल्यू ज्यादा है और मार्केट वैल्यू कम है, तो जब एसेट बेचा तो वो, अब खुद बताइए क्या इस लॉस से ये डेप्रिसिएशन का रिस्क सामने आ रहा है कि नहीं आ रहा? लेकिन चूंकि ये थोड़ा हिडन सा है इसलिए बहुत से स्टूडेंट इस तरह के जो मल्टीपल इश्यूज होते हैं उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते।
बहरहाल ये एग्जाम्पल आपके सामने रखनी थी, एग्जाम्पल के तौर पे केस स्टडी से उठा के क्लियर हो गया। तो हमें पता चल गया रिलेटेड पार्टीज क्या है, उनकी एग्जाम्पल्स हमने सीख ली। हमें पता चल गया रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस क्या होती हैं, उनकी हमने एग्जाम्पल सीख ली। सिंपल, रिलेटेड पार्टी के साथ जो भी ट्रांजैक्शन हो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है। एग्जाम्पल्स क्या है, sale and purchase of asset, investment in associated company, ठीक है, रीपेमेंट ऑफ लोन भी। इसको हम फर्दर रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन को फर्दर दो हिस्सों में हम डिवाइड करते हैं, एक ऑर्डिनरी की ट्रांजैक्शन, एक आउटसाइड नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस। अच्छा, स्टैंडर्ड पता है एक जगह क्या है, टेक्निकल बात जो आज के लेक्चर का हिस्सा नहीं, कल वाले लेक्चर का हिस्सा है, लेकिन आज का लेक्चर चूंकि इजी है तो हल्का सा कंसेप्ट कल का भी ऐड कर रहा हूँ। स्टैंडर्ड कहता है रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन के साथ हाई रिस्क है। रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन में रिस्क, रिलेटेड पार्टी के साथ ट्रांजैक्शन करो, रिस्क उसमें हाई है। और अगर रिलेटेड पार्टी के साथ ट्रांजैक्शन है और है भी outside normal course of business, कहता है सिर्फ हाई नहीं, ये सिग्निफिकेंट रिस्क है जो कि रिस्क ऑफ फ्रॉड के करीब तर है। ये सिग्निफिकेंट रिस्क है जो रिस्क ऑफ फ्रॉड के करीब तर है। कौन सा रिस्क सिग्निफिकेंट है? रिलेटेड पार्टी के साथ ट्रांजैक्शन होना outside normal course of business होना। अच्छा, अब एक केस स्टडी में उसने पता है क्या कहा? उसने ये नहीं बताया कि रिलेटेड पार्टी के साथ ट्रांजैक्शन है, उसने सिर्फ इतना कहा एक ट्रांजैक्शन आपने आइडेंटिफाई की है वो outside the normal course of business है। स्टूडेंट ने रिलेटेड पार्टी का जिक्र ही नहीं किया, कहने लगा सर आपने तो कहा था रिलेटेड पार्टी के साथ ट्रांजैक्शन है वो outside the normal course of business है, तो इसमें तो रिलेटेड पार्टी थी ही नहीं। मैंने कहा भाईजान कुछ अपनी कॉमन सेंस, कुछ जजमेंट भी अप्लाई करते हैं, मुझे खुद बताएं जो रिलेटेड पार्टी नहीं होगी उसके साथ कभी outside the normal course of business transaction करेंगे? Outside the normal course of business करें? जब कोई रिलेटेड पार्टी ही नहीं है आपकी, उसको आप कोई स्पेशल टर्म्स के ऊपर, लॉस के ऊपर एसेट्स बेचेंगे? जो रिलेटेड पार्टी ही नहीं है उसके आप जरूरत, उसकी जरूरत पड़ने पे आप उसके शेयर्स खरीदेंगे, उसको लोन देंगे? नहीं देंगे। तो outside the normal course of business ये ट्रांजैक्शन ही इटसेल्फ इंडिकेशन है रिलेटेड पार्टी की। मानते हैं कि नहीं मानते? ठीक है, तो ये ज़हन में रखिएगा कि अगर क्वेश्चन में उसने ना भी कहा हो ना रिलेटेड पार्टी है, लेकिन ये कहते हैं transaction outside the normal course of business है, ये भी इंडिकेशन है कि रिलेटेड पार्टी है इन्वॉल्व। क्लियर? आगे चलने से पहले बताइए related party definition, examples clear? Related party transaction examples clear? जी क्वेश्चन पूछ लीजिए।
उसके अंदर लिखा हुआ है कि मैनेजमेंट अनअवेयर हो सकती है।
हाँ, मैनेजमेंट अनअवेयर हो सकती है। बाज़ औक़ात एक डायरेक्टर, अ, को पता नहीं होता और दूसरे डायरेक्टर के कितने बहन भाई हैं, नहीं होता ना पता, वो क्या करते हैं नहीं होता पता। ये जिसके साथ ट्रांजैक्शन कर रहे हैं ये किस डायरेक्टर का रिश्तेदार है नहीं पता होता बाज़ औक़ात। तो सम टाइम मैनेजमेंट खुद भी अनअवेयर होती है। यहां से ये मुराद नहीं है कि मैनेजमेंट को पता ही नहीं है ये जिसके साथ ट्रांजैक्शन ये मेरा भाई है कि नहीं है। वो जिसका भाई है उसको तो पता होगा, लेकिन अगर वो नहीं बताता तो दूसरे डायरेक्टर्स अनअवेयर हैं।
शायद उसको भी ना बताओ।
जब ऑडिटर उनसे पूछेगा कि बताइए कोई रिलेटेड पार्टी है आपकी, वो कहेंगे नहीं। क्यों बता? वो खुद अनअवेयर है, क्योंकि जिसका भाई था उसने नहीं बताया।
बाद में
ठीक है? जी जी। कम्प्लेक्स का वर्ड यूज, अच्छा कम्प्लेक्स का वर्ड मैंने जानबूझ पे इसके ऊपर ज्यादा डिस्कशन नहीं की, ठीक है। ये बाज़ औक़ात होता है ऑफशोर एंटिटीज होती हैं, ये इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन की जाती है, मनी लॉन्ड्रिंग। असल में एक मैं जल्दी से एक बात करके आगे आपको चल के बताता हूँ। आपने कभी नोट किया, अगर अब मैं आपको कुछ बातें होती हैं गुर की बात, उस्तादों की खुफिया बातें, उनमें से एक बात आपको बताने लगा हूँ।
यस सर सौ बेशक।
सम टाइम आपने शायद नोट किया हो कि मैं कोई टेक्निकल से वर्ड बोल देता हूँ, कोई हाई टेक किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल कर देता हूँ, समझ ही नहीं लगती मैं क्या कर रहा हूँ।
समझ ही नहीं लगती सर।
अब मैं बताता हूँ, ये मैं उस वक्त करता हूँ जब मेरा कंसेप्ट वीक होता है।
नोट ही नहीं
मैं कहता हूँ ऐसे मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल करूं, बच्चा कहे वाह क्या कंसेप्ट समझा रहा है, समझ नहीं आई कंसेप्ट की, लेकिन क्या कंसेप्ट समझा है, ठीक है ना, है? और सर ने समझाया है तो ठीक ही समझाया होगा मुझे। अच्छा ये वैसे बाज का सच में होता है, हाँ, आइंदा ख्याल रखिएगा बिल्कुल। उसी तरह मैनेज, उसी तरह मैनेजमेंट क्या करती है, कुछ अब देखें अब होता क्या है, ए ने बी को पेमेंट करनी है ना, मैनेजमेंट क्या करेगी, ए से पेमेंट करवाएगी सी को, सी से पेमेंट करवाएगी ई को, ई को कहेगी यूरोप में जो हमारा बैंक अकाउंट है, ब्रांच है, उधर पैसे जमा करवाओ, उधर से साउथ अफ्रीका पेमेंट जाएगी, साउथ अफ्रीका से फिर वापस कराची में आएगी, कराची से फिर बी के अकाउंट में जाएगी। अच्छा ये ट्रांजैक्शन होगी जेन्युइन, हाँ सीधा मेरे अकाउंट में करा देते, नहीं कराते, क्यों
तो मेरे अकाउंट में करा दो सीधा।
पकड़े जाए।
नहीं कराते भला, पकड़ा जाए।
कॉम्प्लेक्स नहीं।
अच्छा मजे की बात, ये ट्रांजैक्शन जेन्युइन है, ये बिल्कुल सही है ट्रांजैक्शन, यानी ये फ्रॉड नहीं है।
कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स
मैनेजमेंट फिर ये करेगी, दूसरी ट्रांजैक्शन भी ऐसे करेगी, ऑडिटर उसको भी ट्रेल को फॉलो करेगा, एंड पे कहेगा बिल्कुल ठीक हुआ। तीसरी भी मैनेजमेंट ट्रांजैक्शन बिला वजह कॉम्प्लेक्स करेगी, ऑडिटर ट्रेल को फॉलो करेगा, एंड पे कहेगा बिल्कुल ठीक है। फिर चौथी ट्रांजैक्शन मैनेजमेंट फेंकेगी फ्रॉड वाली, ऑडिटर इसका ट्रेल को फॉलो करेगा, एंड पे जाके रास्ते में रुक जाएगा, उसे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही।
ऑडिटर
फिर ऑडिटर सोचेगा यार पहले भी कई ट्रांजैक्शन थी, आज आके ट्रांजैक्शन तो बिल्कुल सही रिकॉर्ड हो जाती है, चलो इसको छोड़ दो।
ऑडिटर
ये एक तरीकाकार होता है कि ट्रांजैक्शंस को बिला वजह कम्प्लेक्स कर दें ताकि उन कम्प्लेक्स ट्रांजैक्शन के अंदर ऑडिटर घूमता रहे और इन्हीं के अंदर फेक ट्रांजैक्शन भी हो। ये जी हाँ, स्केप्टिसिज्म में आ जाएगी, कितना कुछ स्केप्टिसिज्म अप्लाई करेंगे। हमारी ऑडिट की हिस्ट्री का जो सबसे बड़ा फ्रॉड है ना, दुनिया, पूरी दुनिया में सबसे बड़ा मशहूर फ्रॉड है, उस कंपनी ने ऐसे किया था, ये तरीकाकार था उनका, ट्रांजैक्शन को बिला वजह कम्प्लेक्स, हाँ पकड़े गए, लेकिन ऑडिटर ने नहीं पकड़ा था, ऑडिटर ने, एनरॉन कंपनी थी वो बिला वजह उनके डिस्क्लोजर, डिस्क्लोजर में ना एक होती है, अब तो एक असर्शन नहीं है लेकिन आपने शायद अकाउंटिंग में पढ़ा होगा, कैरेक्टरिस्टिक्स होती है फ्रेमवर्क, उसमें कैरेक्टरिस्टिक होती है अंडरस्टैंडेबिलिटी, कि आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनानी है ना डिस्क्लोजर, वो अंडरस्टैंडेबल होने चाहिए कॉमन यूजर के लिए। वो इतनी हाईटेक लैंग्वेज इस्तेमाल करते थे और इतने कम्प्लेक्स, सीधी सी बात करनी हो ना, ये ग्राफ बना दिया, वो इधर डायग्राम बनी हुई है कम्प्लेक्स, वो कहते थे हाँ क्या बेहतरीन डिस्क्लोजर, समझ नहीं आई किस चीज का डिस्क्लोजर, डिस्क्लोजर बहुत बेहतरीन है।
वो इस तरीके से, ठीक है। तो ये कम्प्लेक्स का मतलब, तो ये ट्रांजैक्शन रिलेटेड पार्टी के साथ बिला वजह कम्प्लेक्स कर देती है मैनेजमेंट, ताकि ऑडिटर इसको आइडेंटिफाई ना कर सके, रोल बैक ना कर सके ट्रांजैक्शन, उसके लिए मुश्किल, बिल्कुल। अच्छा, इन रीजंस की वजह से, इन रीजंस की वजह से ऑडिटर ये गारंटी नहीं दे सकता कि हमने अपने ऑडिट में सारी की सारी रिलेटेड पार्टीज को आइडेंटिफाई कर लिया। इन शॉर्ट, वो जो इनहेरेंट लिमिटेशंस पूरे ऑडिट में अप्लाई होती थी ना कि management may not provide complete information to auditor, वो इनहेरेंट लिमिटेशन रिलेटेड पार्टी में भी फिट होती है कि auditor may not be aware of all related party या management may not provide complete list of related parties to auditor. वो जो कंप्लीट लिस्ट वाली लिमिटेशन थी ना, उसकी एक एग्जांपल रिलेटेड पार्टी भी है। अब देखिए, हो सकता है ना management may not provide complete list of related parties to auditor, maybe जानबूझ के छुपा रहे हो, मे बी उनको पता ही ना हो कि हमारी रिलेटेड पार्टी कौन सी है, लेकिन रिस्क बहरहाल है। रिलेटेड पार्टीज के हवाले से ना तीन चार बड़े बड़े रिस्क है, चार रिस्क है जो स्टैंडर्ड ने डिस्कस किए हुए हैं। उनमें से जो बड़े रिस्क है ना दो, अभी आप उनको समझ सकते हैं सारी डिस्कशन के बाद। एक रिस्क क्या है भला, कि सारी की सारी रिलेटेड पार्टीज आइडेंटिफाई नहीं होंगी या डिस्क्लोज नहीं होंगी, एक रिस्क ये है। और दूसरा रिस्क क्या है भला, कि जो रिलेटेड पार्टी के साथ ट्रांजैक्शंस हैं वो आर्म लेंथ बेसिस पे नहीं होंगे, ये रिस्क है। नहीं, एक और भी वैसे रिस्क है कि रिलेटेड पार्टी के साथ वो वाली ट्रांजैक्शन जो outside the normal course of business है, उनमें सिग्निफिकेंट रिस्क है। ये दो तीन ट्रांजैक्शन रिलेटेड पार्टी के हवाले से रिस्क। क्लियर हो गया ये रिस्क? भाई कम्प्लेक्स वाली बात समझ आ गई, इसे शुरू हुई थी बात, आगे चलते हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटी, अच्छा ये तकरीबन वही कंसेप्ट है जो हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट का था, मेन कंसेप्ट, लेकिन असल में एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से डिफरेंट है। क्या पढ़ने जा रहे हैं, किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी? मैनेजमेंट की, ऑडिटर की और दोनों की। लेकिन ये तो हम पढ़ नहीं चुके, कहां पढ़ा था? चैप्टर टू में, गलत। चैप्टर टू में पढ़ा था, गलत। चैप्टर फोर में पढ़ा था, बिल्कुल गलत। थ्री में पढ़ा था, गलत, पढ़ा ही नहीं है सही। वो जो चैप्टर टू में पढ़ा था ना, वो था मैनेजमेंट की responsibility related to financial statements, वो था ऑडिटर की responsibility related to financial statements. ये कंसेप्ट कुछ और है, ये कौन सा कंसेप्ट है? मैनेजमेंट की responsibility relating to related parties, ये स्पेसिफिक टू रिलेटेड पार्टीज है रिस्पॉन्सिबिलिटीज। ये है ऑडिटर की responsibility related to related party. उस वक्त भी समझाया था कि ये ओवरऑल है, आगे चल के कुछ स्पेसिफिक पढ़ेंगे, ये स्पेसिफिक आ गई एग्जांपल पहली रिलेटेड पार्टीज की। लेकिन जैसा वहां पे था ना,
मेन कंसेप्ट बता रहा हूं, मेन कंसेप्ट कि ऑडिट इनहेरेंट लिमिटेशंस है, ऑडिटर हर चीज की गारंटी नहीं दे सकता। यहां पे भी सेम लिमिटेशन है, ऑडिटर हर पार्टी की गारंटी नहीं दे सकता कि मैंने सारी पार्टी, जिम्मेदारी है कि रीजनेबल प्रोसीजर परफॉर्म करके रीजनेबल एश्योरेंस लेते हुए जितनी रिलेटेड पार्टीज आइडेंटिफाई हो सकती हैं करे और इंश्योर करे कि डिस्क्लोज हुई है कि नहीं, रीजनेबल है। लेकिन एब्सोल्यूट एश्योरेंस यहाँ पे भी, एब्सोल्यूट एश्योरेंस पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की भी नहीं थी, एब्सोल्यूट एश्योरेंस रिलेटेड पार्टी की भी नहीं है। और जिस तरह वहां पढ़ा था primary responsibility financial statement prepare करने की मैनेजमेंट की है और दो स्टाफ की गवर्नेंस की है, यहां पे भी यही पढ़ेंगे, प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेटेड पार्टीज को आइडेंटिफाई करने की मैनेजमेंट की है और दो स्टाफ की गवर्नेंस की है। ऑडिटर ने तो चेक करना है कि रिलेटेड पार्टी सारी की सारी आइडेंटिफाई होगी, डिस्क्लोज होगी कि नहीं, उन रिलेटेड पार्टीज को आइडेंटिफाई करके डिस्क्लोज किसने करना है, मैनेजमेंट ने। जिस तरह फाइनेंशियल स्टेटमेंट में पढ़ा था कि मैनेजमेंट की जिम्मेदारी है फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करने, ऑडिटर की जिम्मेदारी सिर्फ चेक करना है फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही प्रिपेयर हुई कि नहीं। उसी तरह रिलेटेड पार्टीज को आइडेंटिफाई करना, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई करना, उन्हें प्रॉपरली अकाउंट फॉर करना, उन्हें प्रॉपरली डिस्क्लोज करना फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, ये जिम्मेदारी किसकी है, मैनेजमेंट की। ऑडिटर की जिम्मेदारी सिर्फ इतनी है, चेक करना है कोई रिलेटेड पार्टी सारी सही तरीके से आइडेंटिफाई करके डिस्क्लोज की कि नहीं, कोई रह तो नहीं गई, यही बता रहा है। कहता है मैनेजमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, टू आइडेंटिफाई, अकाउंट फॉर, तीन लफ्ज है और तीन कंसेप्ट है। आइडेंटिफाई करने का मतलब क्या है, ढूंढना है, सर्च करना है मैनेजमेंट ने, किसको, related parties and related party transaction को आइडेंटिफाई करना यानी सर्च करना, ढूंढना। दूसरा अकाउंट फॉर करना, अगर मिल जाए तो उनको अकाउंट फॉर करना। अकाउंट फॉर करने का मतलब क्या होता है, सही रिकॉर्ड करो। एक सी फैब लेवल की एग्जांपल दूं अकाउंटिंग फॉर के ऊपर। यहां पे वैसे अकाउंट कैफ में ना अकाउंट फॉर की बजाय डिस्क्लोज के ऊपर ज्यादा फोकस होता है, आइडेंटिफाई के ऊपर और डिस्क्लोज के ऊपर। डायरेक्टर ने कंपनी को इंटरेस्ट फ्री लोन दिया, पांच साल के बाद रीपे होगा, दस लाख का, फर्ज कीजिए दस लाख, इसकी एंट्री बताइए, कैश डेबिट लोन क्रेडिट कितने अमाउंट से, दस लाख। गलत गलत, इंटरेस्ट फ्री लोन है, इसको डिस्काउंट, अब लाइबिलिटीज को डिस्काउंट नहीं करते, लाइबिलिटीज को डिस्काउंट करते हैं कि नहीं करते? जो पांच साल बाद लाइबिलिटी पे करनी है उस पर डिस्काउंट डेफर्ड टैक्स में पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते, और लीज में पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते डिस्काउंटिंग, तो यहाँ पे भी डिस्काउंटिंग होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? वो लॉ ये कहता है असल में इंटरेस्ट फ्री लोन का मतलब है आपको इसका बेनिफिट मिल रहा है पांच, तो वो जो बेनिफिट मिल रहा है ना वो आपने रिकॉर्ड करना है। ये सी फैब पहले बता दिया था, मुश्किल है सी फैब लेवल का कंसेप्ट, लेकिन ये है अकाउंट, ये रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है, और इसकी अगर आप दस लाख के साथ एंट्री करते हैं इसका मतलब प्रॉपरली काउंटिंग नहीं की। इसके ऊपर पूरा एक एक्सप्लेनेशन आई क्या कि इसको कैसे करना। बहरहाल सिर्फ समझ आ गई ना एग्जांपल। तो रिलेटेड पार्टी के साथ जो मैनेजमेंट की क्या जिम्मेदारी है, आइडेंटिफाई करना, अकाउंट फॉर यानी सही रिकॉर्ड करना और उनको डिस्क्लोज भी करना। इसका मतलब है रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन अगर आपने इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट में रिकॉर्ड कर भी ली है
उसको सेपरेट डिस्क्लोज करना लाजमी है। अगर रिकॉर्ड कर ली लेकिन डिस्क्लोज नहीं किया, मिस स्टेटमेंट, शाबाश, किसने बोला मिस स्टेटमेंट? शाबाश, मिस स्टेटमेंट है। अकाउंट फायर कर लिया, डिस्क्लोज नहीं किया तो ये क्या है?
मिसस्टेटमेंट
मिस स्टेटमेंट है। मिस स्टेटमेंट से मुझे एक और मिस स्टेटमेंट याद आ गई। आपको पता है इंपेयरमेंट लॉस क्या होता है? अगर क्लाइंट इंपेयरमेंट लॉस रिकॉर्ड ना करे तो क्या है? मिस स्टेटमेंट। अच्छा सुनिए, सी फैब की केस स्टडी है, इंपेयरमेंट लॉस रिकॉर्ड किया लेकिन सीएफओ ने कहा जिस सरकमस्टेंसेस की वजह से इंपेयरमेंट लॉस अकर हुआ ना, मैं वो सरकमस्टेंसेस नहीं डिस्क्लोज करूंगा। ये मिस स्टेटमेंट है कि नहीं? पहले बताइए क्या ये सरकमस्टेंसेस डिस्क्लोज करना रिक्वायर्ड होता है? बिल्कुल। सीएफओ ने कहा, अभी अगली एग्जांपल खुद से बना रहा हूं। सीएफओ ने कहा इन्वेंट्री को लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी पे रिकॉर्ड करूंगा, लेकिन जिस वजह से इन्वेंट्री एनआरवी पे राइट डाउन हुई है वो नहीं बताऊंगा। मिस तो इसका मतलब हम इससे एग्री करते हैं कि मिस स्टेटमेंट अमाउंट्स के साथ साथ डिस्क्लोजर्स में भी हो सकती है। भाई एग्री करते हैं कि नहीं करते? बिल्कुल। इसीलिए याद रखें रिलेटेड पार्टी में तीन चीजें हैं, आइडेंटिफाई करना, अकाउंट फॉर करना, डिस्क्लोज करना। हमारा जो ज्यादा फोकस होगा ना, ज्यादा इस चैप्टर में, यूं समझ लीजिए 80% के करीब फोकस वो इस इशू के ऊपर होगा। पहला इशू आइडेंटिफाई के ऊपर, फिर उसके बाद हम 20% के करीब डिस्क्लोजर की बात करेंगे। अकाउंट फॉर सिर्फ याद करने की हद तक पॉइंट आएगा, ठीक है। डिस्क्लोजर भी होना चाहिए ना, एग्री करते हैं रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन को डिस्क्लोज होना चाहिए। ऑडिटर की क्या जिम्मेदारी है?
अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करना।
अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन कर, किसकी? कंपनी की।
रिलेटेड पार्टी
कैसे, कैसे, कैसे ऑब्टेन करता होगा अंडरस्टैंडिंग? मैनेजमेंट के साथ जाके कहता होगा सर आपकी जितनी भी रिलेटेड पार्टीज है ना वो मुझे लिस्ट दे दीजिए, उनके साथ जो भी ट्रांजैक्शंस हैं उसकी लिस्ट दे दीजिए। यह है अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करना। इंक्वायर करता है सीएफओ से, सर डायरेक्टर से, सर आप इस कंपनी के डायरेक्टर हैं? नहीं, मुझे लगते भी नहीं थे। आप इस कंपनी के साथ क्या किसी और कंपनी के भी डायरेक्टर हैं? ये इंक्वायर कर रहा हूं। इस कंपनी के साथ किसी और कंपनी के भी डायरेक्टर हैं? मैं ये क्यों पूछ रहा हूं?
मैं क्यों बताऊंगा
मैं क्यों बताऊं? बताना पड़ेगा, ऑडिटर पूछ रहा है, बताना किस लिए? रिलेटेड पार्टी आइडेंटिफाई करने के लिए, रिलेटेड पार्टी आइडेंटिफाई करने के लिए। तो ऑडिटर कुछ प्रोसीजर परफॉर्म करता है अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करने के लिए। सबसे पहले ऑडिटर की जिम्मेदारी क्या है?
अंडरस्टैंडिंग।
अगर आपने ऑडिटर की जिम्मेदारी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ ली ना तो पूरे लेक्चर का थीम, अगले पूरे चैप्टर का थीम समझ लिया आपने। सबसे पहले ऑडिटर जाएगा मैनेजमेंट के पास और अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करेगा। रिलेटेड अंडरस्टैंडिंग का मतलब है ये जानना कितनी को रिलेटेड पार्टीज हैं, कौन कौन सी हैं, उनके साथ किस तरह की ट्रांजैक्शन होती है।
अंडरस्टैंडिंग ऑफ, और अगर आपको याद हो चैप्टर 3, तो auditor understanding of entity obtain करने के लिए जो प्रोसीजर परफॉर्म करता है उसको हम एक खास नाम देते हैं, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर। शाबाश, रिस्क। तो ऑडिटर की पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसने रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं। क्या ये वही रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर्स हैं जो चैप्टर थ्री, थ्री थे? थ्री के हैं? थ्री के नहीं, वो नहीं है। शाबाश, क्यों बोला? वो तो ओवरऑल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए थे। ये रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर स्पेसिफिक, इसमें हो सकता है इंक्वायरी भी आए, इसमें हो सकता है ऑब्जर्वेशन भी आए, इसमें हो सकता है इंस्पेक्शन भी है, इसमें हो सकता है एनालिटिकल प्रोसीजर भी है, लेकिन उसकी एप्लीकेशन डिफरेंट होगी, उसकी एप्लीकेशन डिफरेंट होगी। प्रोसीजर तो आपको पता है वही साथ हैं, वही साथ, उन्हीं में से कुछ उधर परफॉर्म होते थे, उन्हीं में से कुछ इधर परफॉर्म होंगे, लेकिन इधर ऑडिटर का हर इंक्वायरी, हर इंस्पेक्शन, हर एनालिटिकल प्रोसीजर पे फोकस किस चीज पे होगा? सिर्फ रिलेटेड पार्टी के हवाले से। ये ज़हन में रखिएगा। रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर आगे कुछ और चैप्टर्स में भी आएगा, लेकिन वो रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर डिफरेंट है चैप्टर 3 वाले से। क्यों? चैप्टर 3 वाले में ओवरऑल था, यहाँ पे सिर्फ है। अब आगे कुछ और चैप्टर्स भी आएंगे, उनमें भी ये टर्म आएगी रिस्क असेसमेंट, लेकिन ज़हन में रखिएगा वो स्पेसिफिक टू डेट एरिया। अच्छा मुझे बताइए, जब चैप्टर 3 में हमने पढ़ा था रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर, तो रिस्क आइडेंटिफाई करने के बाद सबसे अहम क्वेश्चन इस चैप्टर जो आपके कल के लेक्चर की बेस बनाएगा, हमने चैप्टर 3 में जब पढ़ा auditor risk assessment procedure perform करेगा, उसमें से कुछ ना कुछ रिस्क सामने आएंगे। लाजमी नहीं हर एरिया में रिस्क सामने आए, कुछ आएंगे कुछ नहीं। जो रिस्क सामने आए उसके बाद ऑडिटर ऑडिट खत्म कर लेता था, नहीं करता था क्या?
फैक्टर्स देखेगा क्यों ऐसे सब्सटैंटिव प्रोसीजर।
फिर भी कुछ प्रोसीजर परफॉर्म करता है, बिल्कुल सब्सटेंटिव। अच्छा, हालांकि टेस्ट ऑफ कंट्रोल भी आप कह सकते थे, लेकिन मैं उसको एज गलती के तौर पर नहीं लेता क्योंकि वो समटाइम करते हैं समटाइम नहीं करते। सब्सटेंटिव प्रोसीजर बिल्कुल ठीक बताया आपने कि सिर्फ ऑडिटर की जिम्मेदारी रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर परफॉर्म करना नहीं है, बल्कि रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर से क्या आता है, रिस्क सामने आते हैं। अब अगला टारगेट क्या होता है हमारा, एड्रेस कैसे करना है। ये ऐसे ही है जैसे कोई डॉक्टर आपको स्कैन करके डायग्नोस कर दे आपको कि आपको क्या मसला है, आप कहें दवाई, कहें दवाई तो नहीं मैं देता, वो तो चैप्टर मैंने पढ़ा ही नहीं दवाई वाला, मैंने तो सिर्फ डायग्नोस वाला चैप्टर पढ़ा। आप दोबारा उसके पास जाएंगे नहीं। इसीलिए याद रखें हर ऑडिटर भी रिस्क असेसमेंट करता है। रिस्क असेसमेंट के बाद क्या करता है, जो रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर से रिस्क आइडेंटिफाई हुए होते हैं उनको एड्रेस करने के लिए सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म करता है। अब बताइए यहां पे रिलेटेड पार्टी वाले चैप्टर में भी auditor risk assessment procedure perform करेगा, क्या इस रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर के नतीजे में कोई रिस्क सामने आएंगे? वो हो सकता है एक सामने, हो सकता है दो, हो सकता है तीन, हो सकता है चार है, हो नहीं पांच नहीं, चार है सिलेबस में, चार रिस्क सामने है। तो मुझे बताइए क्या वो सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म करके इन रिस्क को एड्रेस करेगा? क्या ये ऑडिटर की जिम्मेदारी में शामिल है?
अच्छा मुझे बताइए अगर शामिल है तो रिलेटेड पार्टी के हवाले से पहला रिस्क, रिलेटेड पार्टी के हवाले दूसरा रिस्क, तीसरा रिस्क, चौथा रिस्क, क्या इन सारे रिस्क को एड्रेस करने के लिए एक जैसे प्रोसीजर होंगे कि डिफरेंट? पक्की बात है, याद कर लेंगे। किसी में सात प्रोसीजर होंगे, किसी में चार होंगे, किसी में दो होंगे, सात से ज़्यादा नहीं, किसी में हो सकता है एक आधी लाइन में वो ख़त्म कर दे बात। यानी मिल मिला के चारों रिस्क के जो प्रोसीजर हैं मिल मिला के इंशाल्लाह बीस से ज़्यादा नहीं होंगे, तो ये याद कर लेंगे। लेकिन बहरहाल आज नहीं पढ़े हम, आज नहीं पढ़े, ये हम कल पढ़ेंगे। तो अभी सिर्फ आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी कंक्लूड करवा दूं। क्या आइडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है और इंश्योर करना है। अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करना, इंश्योर करना है क्या कि मैनेजमेंट ने ये जिम्मेदारी पूरी की हो। कौन सी जिम्मेदारी? Identify, account for and disclose. अच्छा, एक इंटरेस्टिंग डिबेट बताऊं जो इस स्टैंडर्ड ने की हुई है। वो कहता है समटाइम ऐसा होता है, फ्रेमवर्क है ना पाकिस्तान में, आपको पता है हर मुल्क का अपना फ्रेमवर्क होता है। कुछ कंट्रीज ने I F R S adopt किए हैं, I F R S तो जिन जिन कंट्रीज ने अडॉप्ट किए हैं वो सेम है, लेकिन कुछ कंट्रीज का अपना फ्रेमवर्क है। I F R S में बताइए रिलेटेड पार्टीज रिक्वायरमेंट है कि नहीं, गेस कीजिए, है। वो आपने स्टैंडर्ड नहीं पढ़ा होगा, I S twenty four है, उसमें रिलेटेड। बहरहाल जब मैंने पढ़ा था तब तो ट्वेंटी फोर था, अब नंबर बदल बदल गए हैं, कोई गारंटी नहीं है मेरी। हाँ, ट्वेंटी रिलेटेड पार्टी। कुछ फ्रेमवर्क ऐसे भी है दुनिया में जिनमें रिलेटेड पार्टी की रिक्वायरमेंट नहीं है, इंतहाई घटिया किस्म के फ्रेमवर्क, लेकिन है ज़रूर। हर तरह के लोग होते हैं ना, जैसे दुनिया में अच्छे लोग भी होते हैं, घटिया लोग भी होते हैं, केस स्टडीज अटेम्प्ट करने वाले लोग भी होते हैं, ना करने वाले भी होते हैं, टेस्ट देने वाले भी लोग होते हैं, ना देने वाले भी होते हैं, रोज पढ़ने वाले लोग भी होते हैं, ना पढ़ने वाले लोग भी होते हैं।
असाइनमेंट ना करने वाले लोग भी होते हैं।
तो कुछ दुनिया के फ्रेमवर्क अच्छे हैं, कुछ फारग। जो फारग फ्रेमवर्क है ना, उनमें रिलेटेड पार्टी की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप एक क्लाइंट का ऑडिट करने के लिए गए कीनिया के जंगलात में, एक कबीले का ऑडिट करने के लिए, वहां आपने कहा आपका फ्रेमवर्क क्या है, उन्होंने कबीले के सरदार ने कहा ये फ्रेमवर्क लिखा हुआ है, वो चट्टान के ऊपर कुछ अल्फाज लिखे थे, आपने पढ़ा, आपने कहा ये तो इसमें तो रिलेटेड पार्टी की रिक्वायरमेंट्स है ही नहीं। उसने कहा भाईजान हमने तो इसी के इस फ्रेमवर्क में रिलेटेड पार्टी रिक्वायरमेंट्स नहीं ही है, तो हमें क्या, हमने तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट इसके मुताबिक बनानी है, तो हमने तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट रिलेटेड पार्टी का डिस्क्लोजर नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? रिक्वायरमेंट नहीं थी। क्यों नहीं दिया बताइए? अब रिलेटेड पार्टी का डिस्क्लोजर ना होना मिस स्टेटमेंट है कि नहीं? शाबाश शाबाश, नहीं है क्योंकि फ्रेमवर्क में नहीं है। शाबाश। ऑडिटर ने पूछा अच्छा बताइए फिर आपकी रिलेटेड पार्टीज कौन कौन सी है, बताइए। सरदार बताएगा कि नहीं? अच्छा पहले बताएं, सरदार डिस्क्लोज नहीं किया सरदार ने, लेकिन उसे पता होगा कि नहीं होगा? पता उसे होगा, हाँ पता उसे होगा कि कौन किसके साथ क्या डीलिंग है, लेकिन डिस्क्लोज क्योंकि ऑडिटर उससे पूछे, क्या ऑडिटर को पूछना चाहिए? हमारे ऑडिटिंग स्टैंडर्ड कहते हैं चाहे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में ये रिक्वायरमेंट नहीं भी है ना, ऑडिटर फिर क्यों भला क्योंकि एक रिस्क आपका खत्म हुआ, क्या? कि रिस्क ऑफ कंप्लीटनेस, कि सारी ट्रांजैक्शन डिस्क्लोज नहीं की होगी, ये रिस्क खत्म क्यों? क्योंकि अब रिक्वायरमेंट ही नहीं है। लेकिन दूसरा रिस्क तो अभी भी मौजूद है, क्या? रिस्क ऑफ फ्रॉड, कि रिलेटेड पार्टी के साथ मिलके फ्रॉड। इसलिए वो कहते हैं चाहे एप्लीकेबल, अगर तो एप्लीकेबल फाइनेंशियल, अभी गौर से सुनिएगा, अगर applicable financial reporting framework related party disclosure require करते हैं ना, तो ऑडिटर ये काम भी करेगा, ये भी करेगा। लेकिन अगर एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क में रिलेटेड पार्टी के हवाले से रिक्वायरमेंट नहीं है, ऑडिटर ये वाला काम नहीं करेगा। ऑडिटर ये चेक नहीं करेगा कि मैनेजमेंट ने सारी पार्टीज आइडेंटिफाई कर ली कि नहीं। ऑडिटर ये चेक नहीं करेगा उन्होंने अकाउंट फॉर डिस्क्लोज किया कि नहीं किया। क्यों नहीं करेगा? लेकिन स्टिल ऑडिटर उनसे रिलेटेड पार्टी के हवाले से इंक्वायर करेगा। क्यों भला? क्योंकि रिस्क ऑफ फ्रॉड अभी भी मौजूद है। रिलेटेड पार्टी है तो उनके साथ मिलकर फ्रॉड हो सकता है। इसलिए अगर फ्रेमवर्क में रिक्वायरमेंट नहीं भी है, स्टिल ऑडिटर ने अपने प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं जो हम सीखने जा रहे हैं। ठीक है, तो अब बताइए, अब इसका मतलब है ये जिम्मेदारी सारी डिस्कस करने के बाद हमें पता चल गया, चाहे फ्रेमवर्क रिक्वायर करे या ना करे, ऑडिटर की कुछ जिम्मेदारी है रिलेटेड पार्टी के हवाले से। वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है दो। पहला, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं। दूसरा, अगर रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर से रिस्क आइडेंटिफाई हो जाए उनको एड्रेस करना है। ये दो रिस्पॉन्सिबिलिटी। फिर से बताइए, रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपने पढ़ ली, ऑडिटर की मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या हुई concept wise? Risk assessment procedure perform करके रिस्क आइडेंटिफाई करना है रिलेटेड पार्टी के हवाले से, और फिर इस रिस्क को एड्रेस करने के लिए प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं। फिर बता, एक तो है ना रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन रटा, अगर आपसे एग्जाम में पूछा ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, आपने कहना ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, छाप देना, ये तो ट्रिपल है। अगर आपसे प्रैक्टिस में कोई पूछे कि रिलेटेड पार्टी के हवाले से ऑडिटर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, कंसेप्चुअली पूछे, तो आपने कहना दो जिम्मेदारियां हैं, auditor risk assessment procedure perform करेगा और इस रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर से अगर कोई एक या दो या तीन या चार रिस्क सामने आते हैं उनको सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म करके एड्रेस करेगा। ये दो सेंटेंसेस आपको दे रहा हूं, इन दो सेंटेंसेस से कल का लेक्चर उठेगा। क्या दो सेंटेंस है? पहला, ऑडिटर की जिम्मेदारी है, ऑडिटर ने रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं, किस लिए? ताकि रिलेटेड पार्टी के हवाले से रिस्क आइडेंटिफाई कर सके। और फिर रिलेटेड पार्टी ये रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर करने परफॉर्म करने के बाद क्या होगा? ऑडिटर को या तो एक या दो या तीन या चार रिस्क सामने आएंगे। ऑडिटर ने जो भी रिस्क सामने आए उसको एड्रेस करने के लिए सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं। मैं कुछ बात समझ आई? समझ आई तो फिर से बताइए, ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या हैं? कि ऑडिटर ने रिलेटेड पार्टी के हवाले से रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं। ये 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 रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं, inquiry, discussion, inspection, other procedure. In risk assessment procedure perform करने के बाद ऑडिटर के सामने कुछ रिस्क आएंगे।
वो रिस्क एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, तीन भी, चार भी, जितने भी रिस्क आए, जो जो रिस्क, उनको एड्रेस करने के लिए सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं। कुछ बात समझ आई? रिस्क दो अल्फाज, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर और substantive procedure to address risk. Risk assessment procedure, substantive procedure to address risk. कल यहीं से क्वेश्चन हमारा लेक्चर जो है ना वो आगे निकल चलेगा। मैं क्लियर हो गया? चलिए, आज के लिए आपकी कोई खास असाइनमेंट नहीं है, सिर्फ जो कुछ लर्निंग ऑब्जेक्टिव 1 और 2 पढ़ाया है इसको याद कर लेना आपने, ठीक है जी। आज का लेक्चर यहाँ खत्म करते हैं हम, अल्लाह हाफिज़।